रतन ताटा ने अब कौन सा रिकॉट बना दिया? कैसे आनन्द महिंद्रा को रतन ताटा ने पीछे छोड़ा? क्यों सोशल मीडिया पर रतन ताटा छाय हुए है? क्या रतन टाटा और आनन वहिंद्रा एक दूसरे से कॉंपेटीशन कर रहे हैं? इन सभी सवालों के जवाब क्या आप जानते हैं? अगर नहीं तो चलिए हम आपको बता देते हैं. वैसे तो देश के सबसे पुराने कारोबारी घरानों में से एक टाटा ग्रुप का कारोबार नमक से लेकर हवाई जहास तक फैला हुआ है. टाटा ग्रुप के पूर्फ चेयरमेन रतन टाटा किसी पहचान के महताज नहीं है. जितनी चर्चा उनकी एक कारोबारी के रूप में होती है, उतनी सुर्खियों में वो अपनी दरिया दिली को लेकर भी बने रहते हैं. बता वाईरल हो जाते हैं. हाली में रतन टाटा ने कुट्टों से जूड़ी दो पोस्ट की थी, जिनमें से एक उन्होंने बरसात में बेसहारा कुट्टों को सरंड देने और उनके बचाओ करने की निवेधन किये थी. तो हैं दूसरे पोस्ट में उन्होंने अपने आफिस के कर मिले कुट्टे का मालिक धूडने की अपील की थी. दरसल रतन टाटा के सोशल मीडिया पर उनके फॉलोवर्स की संख्या काफी जादा है और अब उन्होंने इस मामले में एक नया रिकॉर्ड भी बना दिया है. नौक्तूबर की जारी की गई हुंकार इंडिया रिच लिस् 2023 की इस नई लिस्ट में अब सोशल मीडिया में सबसे ज़्यादा फॉलो किये जाने वाले भारती कारोबारी रतन टाटा सबसे आगे निकल चुके. रतन टाटा के एक्स पर लगवक्त साहे 12 मिलियन फॉलोवर्स हो चुके हैं. वहीं आनन्द महिंद्रा की बात करने तो उन के पास 10.8 मिलियन फॉलोवर्स हैं. बतादे की हुनर इंडिया और 360 वन वेल्थ ने मिलकर रिच लिस्ट को पब्लिस किया हैं. ये भारत के सबसे रईस्ट लोगों का बारवा एनुवल एडिशन है. रतन टाटा के एक्स पर फॉलोवर्स की संख्या में बीते एक साल में ज लिस्ट हर साल जारी करता है. इसमें अमीरों की दौलत के आकड़ों के साथ अन्युपलब्दियों के बारे में भी उजागर किया जाता है. 84 साल के भारती कारोबारी रतन टाटा को जहां इस साल सबसे ज़्यादा फॉलो किये जाने वाले विजनेसमेन बने हैं, तो वहीं इस लिस्ट में दूसरे पायदान पर आनंद महिंद्रा है. 361 विल्थ हुनर इंडिया के मताबिक आनंद महिंद्रा के ट्विटर फॉलोवर्स की संख्या भी एक करों के पार हैं और उन्हें फिलहाल 10.08 मिलियन यूजर्स फॉलो करते हैं. बतादे कि महिंद्रा चेयर्मेन शोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा एक्टिव रहने वाले उद्योग पती माने जाते हैं और वे आए दिन कुछ न कुछ ऐसा पोस्ट करते रहते हैं, जो वायरल हो जाता है. बतादे कि आनन्द महिंद्रा के मोटिवेशनल पोस्ट को सबसे ज़्यादा सोशल मीडिया पर पसंद किया जाता है. फिलहाल 2023 की रिपोर्ट के मताबिक मौजूदा समय में रतन टाटा सोशल मीडिया पर पहले पैयदान पर आ गए हैं. इस खबर पर आपकी क्या रहा है हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहें.